हे गाइस, आप सभी का welcome है Gurukul Hub यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IB ACIO 2021 की जो वैकेंसीज हैं उनके लिए notification आया था। अभी 18 दिसंबर से notification स्टार्ट हुआ और 9 जनवरी तक आ, उसके लास्ट डेट थी सबमिट करने की। लेकिन तुरंत से एकदम से अचानक से आपको सरप्राइज करते हुए कल इसकी एग्ज़ाम की डेट डिक्लेयर कर दी गई। तो एग्ज़ाम की डेट क्या है, एग्ज़ाम का क्या पैटर्न है, अब एकदम से अचानक से पेपर हो रहा है तो अब आपको क्या तैयारी करनी होगी, है ना, तो उन सारी चीज़ों पर हम बात करेंगे। साथ ही कट ऑफ कितना रहता है IB का, वो भी मैं यहाँ पर बताऊंगा, कैसे उस कट ऑफ को आप क्लियर कर सकते हैं, कैसे उसको पार कर सकते हैं, तो वो भी मैं इस वीडियो में बताकर चलूंगा। इस वीडियो को लाइक जरूर से कर दें, शेयर कर दें दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि आने वाले सभी वीडियोस के notification आपको टाइम से मिलते रहें। तो चलिए अपने टॉपिक पर आते हैं और बिल्कुल एक एक करके एक एक पॉइंट को बताऊंगा। यहाँ पर एकदम से IB ने आपको सरप्राइज करते हुए कल एकदम से ऊपर आपके ऊपर एक बम फोड़ दिया कि जी आपका एग्जाम अब होना है। एग्जाम के लिए आपके पास 10 दिन का भी समय नहीं बचा। 8 तारीख में आपको बताया गया है कि आपका एग्जाम होना है और एग्जाम की जो डेट यहाँ पर इन्होंने क्लियर की है वो है 18, 19 और 20 फरवरी। जी हाँ, यानी कि 10 दिन का समय भी अब आपके पास शेष नहीं बचा है। अब ऐसे में आपको क्या करना है, देखिए EXAM PATTERN की अगर बात करूं तो यहाँ पर जो हमारा इस एग्जाम का EXAM PATTERN है वो एसएससी से कुछ मैच भी करता है और कुछ एसएससी से डिफरेंस भी है। जो क्या सेम है और क्या डिफरेंस है वो भी मैं यहाँ पर बता देता हूँ। EXAM PATTERN जो सेम रहता है, एक तो मैं बताऊं यहाँ पर मैथ्स यहाँ पर पूछी जाएगी, ठीक है, और यहाँ पर आपसे रीजनिंग के सवाल पूछे जाएंगे, ठीक है, और आपसे यहाँ पर इंग्लिश पूछी जाएगी, ठीक है, जैसे कि एसएससी की परीक्षाओं में पूछा जाता है। साथ ही यहाँ पर जीए और जीएस को इन्होंने अलग कर दिया, मतलब जीए मतलब General Awareness और जीएस यानी कि जनरल स्टडीज। तो यानी कि सवालों को कुछ इस तरीके से पूछा जाएगा। एक तो ये हो गए सवाल General Awareness कि आपको स्टेटिक जीके का ज्ञान है, संयुक्त राष्ट्र संघ की का मुख्यालय कहाँ पर है, कब उसकी स्थापना हुई, अध्यक्ष कौन है, डब्ल्यू एच ओ कहाँ है, मतलब इस तरह के स्टेटिक जीके डेट से रिलेटेड सवाल। कुछ स्टडीज वाले आ, सवाल जहां पर एक सवाल से कनेक्टेड, मतलब एक सवाल दिया जाएगा वो सवाल कनेक्टेड होगा 2 3 4 सवालों से, तो उसको बोलते हैं स्टडीज, जैसे कि हमारे सिविल सेवा परीक्षा में इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। हालांकि एसएससी के एग्जाम में भी ऐसे कुछ सवाल हमें देखने को मिल जाते हैं। तो ये यहाँ पर उन्होंने 5 सेक्शन में इसको डिवाइड किया है, 20, 20, 20, 20 और 20, यानी कि 20 20 यहां से सवाल पूछे जाएंगे, यानी कि कुल 100 क्वेश्चन आपसे यहां पर पूछे जाने हैं। 100 ही मार्क्स का, 100 मार्क्स का ही पेपर रहेगा आपका, और आपको जो समय दिया जा रहा है वो मात्र 1 घंटे का। ये भी एक सिमिलरिटी है कि आपका जो समय है वो एसएससी वाला ही यहाँ पर समय है। 100 क्वेश्चन और 100 मार्क्स, एक घंटे का यहाँ पर आपको समय दिया गया, ठीक है। तो ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कुछ बच्चों के लिए जिनकी प्रैक्टिस उस लेवल पर नहीं है। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि उसको भी आप कैसे बेहतर बना सकते हैं, ठीक है। तो ये तो रही EXAM pattern की बात, ठीक है। निगेटिव मार्किंग बिल्कुल सिमिलर वही है, 1/4 की निगेटिव मार्किंग है जो कि अमूमन मैक्सिमम एसएससी के सभी एग्जाम में देखने को मिल जाती है। आगे हम बात करेंगे कि अब क्या करना चाहिए, अब आपको कैसे तैयारी करनी है। देखिए, मैक्सिमम स्टूडेंट जो IB के एग्जाम के लिए अप्लाई किए होंगे ऑलरेडी पहले से प्रिपेयर होंगे, क्योंकि वही एसएससी वाले, रेलवे वाले स्टूडेंट्स ही इस तरह के एग्जाम में अपीयर होते हैं। तो ऑलमोस्ट मैं कह सकता हूँ आपने तैयारी तो अपनी परफेक्ट तरीके से कर ली होगी, लेकिन अभी भी ये कुछ ऐसी चीज़ें होती है कि कुछ कि थोड़ा सा एक आइडिया मिल जाए कि हमें इस वक्त अब क्या करना चाहिए, किस तरह से अपनी प्रिपरेशन को आगे हम आ, बरकरार रख सकते हैं, कट ऑफ कितना रहता है, ठीक है। तो वो मैं यहाँ पर आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। देखिए, अभी अगर पिछले वर्षों की कुछ एनालिसिस को देखा जाए, पिछले वर्षों की जो कट ऑफ रही है उसको एनालाइज करते हुए जो कट ऑफ का जो सीन बनता है इसमें भी वही 70 और 75 की रेंज में ही आपकी अनरिजर्व कैटेगरी की कट ऑफ रहती है। तो इस बार भी लगभग वही हम मानकर चल सकते हैं कि इसी रेंज में आपकी कट ऑफ रहेगी। हालांकि 2016 में जब ये एग्जाम हुआ था वहां पर कट ऑफ काफ़ी कम रही थी और 60 अनरिजर्व कैटेगरी की कट ऑफ वहां पर रही थी। बट 2016 और अब 2021, तो 5 साल के डिफरेंस में कंपटीशन में काफ़ी बदलाव आ गया है। तो हम ये तो उम्मीद नहीं कर सकते कि अब आपको 60 वाला कट ऑफ देखने को मिलेगा। तो 70 से 75 के आप आसपास कट ऑफ को मान सकते हैं कि अगर आप इतने क्वेश्चन विद एक्यूरेसी अगर करके चलते हैं तो आप सेफ हैं और आप बिल्कुल सीबीटी 2 के लिए जाएंगे। सीबीटी 2 यानी कि टीयर 2 एग्जाम। क्लियर। आगे हम बात करेंगे कि अब आपको ऐसे वक्त में क्या करने की ज़रूरत है। देखिए, मैं हमेशा से आपको बताता हूं कि आपकी तैयारी को जो फाइनल टेस्ट देता है, जो आपको फाइनली सही मुकाम पे पहुंचाता है, वो होता है किसी भी एग्जाम की तैयारी करने के लिए मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस किस तरह के सवाल यहाँ पर पूछे गए हैं 2016, 2017, 2018 की परीक्षा में। ठीक है, तो वहां से आपको काफ़ी एक आइडिया मिल जाएगा कि हमें अब किस तरफ किस तरह के क्वेश्चंस को ध्यान देना है, किन टॉपिक्स पर हमें ज़्यादा पकड़ बनाने की ज़रूरत है। मॉक टेस्ट लगाइए, डेली एक मॉक टेस्ट लगाना शुरू कर दीजिए IB को ध्यान में रखते हुए। ठीक है, क्योंकि मॉक टेस्ट हमें ये बताता है कि अभी हम अगर IB के एग्जाम देने जा रहे हैं अभी 8-9 दिन के अंदर अंदर, तो हम किस लेवल पर स्टैंड कर रहे हैं, हमका हमारा जो लेवल है अभी फिलहाल वो कहाँ पर है, है ना, हम कितना स्कोर कर सकते हैं, तो वो आपके लिए ज़रूरी है। जहाँ भी जिस भी टॉपिक में, जिस भी पोर्शन में, जिस भी सब्जेक्ट में आपको वहाँ पर समस्या आ रही है, उस समस्या को इन 8-9 दिन के अंदर आप इसको समाधान कीजिए, है ना। और मैं मानता हूँ डेफिनेटली अगर 8-9 दिन भी आपने इस तरह से तैयारी कर ली तो एग्ज़ाम ये आपका पास हो जाएगा, क्योंकि ये मैंने अभी स्टार्टिंग में बताया ये उन्हीं बच्चों के लिए एग्जाम है जो ऑलरेडी पहले से प्रिपेयर होते हैं। बट वही होता है कि फाइनल टच देना होता है जब भी कोई एग्जाम आता है, एकदम से अचानक से बम फोड़ दिया IB ने कि लीजिए जी आप आ जाइए 8 दिन बाद 9 दिन बाद आपका एग्जाम होना है। तो ऐसे में अब बस यही है कि आप मॉक टेस्ट लगाइए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाइए, यही आपकी प्रिपरेशन को बेहतर बनाएंगे। तो आज की वीडियो में आपको यही कुछ बताना था इस एग्जाम को लेकर, ठीक है, कि एग्जाम का पैटर्न किस तरीके का रहता है और किस तरह से कट ऑफ का सीन क्या बन सकता है, किस तरह से हम उस कट ऑफ को क्रॉस कर सकते हैं। तो यही दो तरीके हैं जिनके जरिए आप किसी भी एग्जाम को, किसी भी एग्जाम के लिए मैं हमेशा बोलते ही बोलता हूं कि आप प्रीवियस ईयर और मॉक टेस्ट को हमेशा तैयार करके चले। तो सेम IB के लिए भी आपको यही सबसे बेस्ट रहेगा इस वक्त, ऐसे समय में जब आपके पास समय बहुत ज़्यादा नहीं है। तो आई होप कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन जरूर से प्रेस कर देना ताकि आपको आने वाली सभी वीडियोस के notification भी टाइम से मिलते रहे। तो चलिए स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू.